नमस्कार welcome you all world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently Bharat और China के बीच में Tawang Fight को लेकर जो टेंशन्स बढ़ी है उसमें एक देश बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड रहा है और वो है Australia. देखो, बाकी कंट्रीज ने रिएक्ट किया है, जापान ने कुछ बोला, यूएस ने कुछ बोला, मगर ऑस्ट्रेलियन मीडिया मैं आपको बता दूं बहुत ही ज़रा बड़ा सपोर्टर है भारत का। जब बात आती है China की, अगेन जब बात आती है China की, तब ये ऐसे आर्टिकल पब्लिश करते हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे ऑस्ट्रेलियन न्यूज़ का आर्टिकल है, ये कह रहे हैं कि India ने परेड किया अपना मिसाइल जिसको कहा जाता है China किलर। ये ऑफकोर्स बात कर रहे हैं अग्नि फाइव की, बस इसको थोड़ा सा ग्लैमराइज कर रहे हैं ऑस्ट्रेलियन भाषा में कि ये China किलर है India का। मगर हाल ही में हमने ये देखा कि Australia का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थिंक टैंक एक रिपोर्ट पब्लिश करता है satellite Images से, और उसमें इन लोगों ने दिखाया है कि एक्चुअली Tawang सेक्टर के आसपास आप अगर देखो तो India की डोमिनेंस है, India ज़्यादा अच्छी पोजीशन में बैठा है कंपेयर टू China. इसलिए आपने देखा होगा बाद में India में भी अब आर्टिकल पब्लिश होने स्टार्ट हो गए हैं कि satellite images show India is dominating China on line of actual control heights. और ये जो रिपोर्ट है, जो इमेजेस मैं आपको अभी दिखाऊंगा, ये पब्लिश करी है ए एस पी आई ने, ऑस्ट्रेलियन स्ट्रेटेजिक पॉलिसी इंस्टीट्यूट। अब मैं आपको जब रिपोर्ट दिखाऊंगा ना, आप वेबसाइट पे ग्राफिक्स देखना, वेबसाइट पे डिटेल्स देखना, मैप्स देखना, इतना प्रिसाइज, इतना प्रॉपर तरीके से ये लोग बनाते हैं। मैं सच में आई I mean mean, देखो मैं हमेशा मानता हूँ कि अपने देश से अगर आप प्यार करते हो ना तो आपको अपने देश से और ज़रा एक्सपेक्ट भी करना चाहिए। हमारा देश आबादी में Australia से इतना बड़ा, हमारे पास आबादी 130 करोड़ से ऊपर की, Australia की आबादी ढाई करोड़ की, हमारी जीडीपी उनसे इतनी ज़रा है। उसके अलावा इसरो का बजट देख लो, हमारे पास इसरो है, Australia के पास खुद की स्पेस एजेंसी है, ऑस्ट्रेलियन स्पेस एजेंसी। हमारा बजट बिलियंस में, उनका बजट मिलियंस में, मगर तब भी ये लोग इतना इंटरेस्ट लेते हैं जियोपॉलिटिक्स में, इतनी बढ़िया वेबसाइट बनाते हैं। I think genuinely हमें इनसे सीखना चाहिए। अब ये जो सारी रिपोर्ट्स मैं आपको दिखाऊंगा, जो मैप्स आपको दिखाने वाला हूं, यहाँ पे हम फोकस करने वाले हैं अरुणाचल प्रदेश के Tawang की तरफ। तो यहाँ पे आप देख पाओगे, जूम इन कर रहा हूँ, ये गूगल मैप्स है बाय the way. यहाँ पे आप नोटिस कर पाओगे ये है Tawang सेक्टर, ये भूटान के काफ़ी करीब है। तो सबसे पहले जो रिपोर्ट है यहाँ पर कहती है कि Tawang बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भारत, China, इवन भूटान के लिए। और आगे ये रिपोर्ट ओपनली क्लेम करती है कि देखो China स्लो मोशन ऑक्यूपेशन कर रहा है भूटान की। China धीरे धीरे ना भूटान का कुछ एरिया हर साल ऑक्यूपाई कर रहा है और इनकी कोशिश है कि आज नहीं तो कल भूटान को भी China का पार्ट बना लिया जाए। आपको याद होगा कि कुछ साल पहले 2020 में China ने यह भी क्लेम कर दिया था कि भूटान की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, साकतेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये China को बिलोंग करती है। और यहाँ पर आप देख पाओगे ये है साकतेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भूटान का एरिया है, ये China क्लेम करता है। उसके अलावा नॉर्थ में भी यहाँ पे आप देख पाओगे ये एरिया, ये भी China क्लेम करता है। और ये है Tawang डिस्ट्रिक्ट, इसके पास में जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, यहाँ पर भारत और चीन के सोल्जर्स के बीच में झड़प हुई थी रिसेंटली। और फिर इन्होंने प्राइमरली फोकस किया है Tawang पर। बाय the way Australians ये बात भी प्रॉपरली जानते हैं कि tawang रीजन को बाकी India से प्रॉपरली कनेक्ट करने के लिए हम लोग सेला पास भी बना रहे हैं। सेला पास यहाँ पे आपको पता होगा, अगर मैं जूम इन करूँ यहाँ पे आप देख पा रहे होगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पास India कर रहा है कंस्ट्रक्ट, जिससे लगातार हम कल को सैनिक भेज पाएं tawang रीजन के आसपास। तो Australia की रिपोर्ट यहाँ पर यह भी कहती है कि tawang रीजन हिस्टोरिकली भी बहुत इंपॉर्टेंट था, इसलिए India आज के समय लगातार यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड कर रहा है। और हिस्ट्री क्या है tawang की, देखो आप जान के हैरान होंगे, 1962 में India China की वॉर हुई। उससे पहले आपको बताऊंगा 1959 में दलाई लामा जो तिबेतियंस के स्पिरिचुअल लीडर हैं, ये China छोड़कर भारत में आए थे, China से भागकर भारत में आए थे। अब दलाई लामा भारत में कैसे आए थे? tawang रीजन से ही आए थे। यहाँ पे आप देख पाओगे Tawang is key connecting point connecting Tibet with the north east of India. ये तिब्बत और नॉर्थ ईस्ट का बहुत ही इंपॉर्टेंट कनेक्टिंग पॉइंट है। यही वो पास है जहां से दलाई लामा भारत में आए थे 1959 में। और इस रीजन के आसपास आप देखोगे आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज दिखेगी। और फिर China की रिपोर्ट यहाँ पर यह भी कहती है कि 1962 में जब India China की वॉर हुई थी तब tawang को China ने कैप्चर कर लिया था। दो महीने तक tawang China के पास रहा था। जब सीज फायर हो गया भारत और China के बीच में, तब China वापस अपनी बॉर्डर पे चला गया और tawang वापस भारत को मिल गया। और उसके बाद हमने ये भी देखा है कि जब भी भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध होता है ना, तो चाहे China India पे अटैक ना करे, ये चुपचाप अपने जो सोल्जर्स हैं ना, ये tawang का जो पास है इसके पास लाके खड़ा कर देते हैं भारत पर प्रेशर बिल्ड करने के लिए। तो हिस्टोरिकली भी आप अगर देखो तो ये रीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और पिछले कुछ सालों में स्पेशली 2020 के बाद India ने tawang के आसपास अपनी जो आउटपोस्ट है, अपनी जो सड़कें हैं, ये बहुत इंप्रूव करी है। मैं ये आपको दिखाना चाहता हूँ, ये India का फॉरवर्ड बेस है, ये हमारे बहुत सारे यहाँ पे आउटपोस्ट हैं। आप देखिएगा कि किस तरीके से India ने अपनी जो पोजीशन है ये इंप्रूव करी है पिछले कुछ सालों में। यहाँ पे आप नोटिस कर पाओगे ये सारी वो सड़कें हैं जिससे India ने ना अब एक प्रॉपर कनेक्टिंग पॉइंट्स बना लिए हैं इन आउटपोस्ट के साथ। मगर ऐसा नहीं है कि China भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा पीछे है। आप देखोगे China ने भी जो अपनी आउटपोस्ट है, ये देखो ये China की आउटपोस्ट है यहाँ पर। ये मतलब मान लो यहाँ पर इन्होंने टावर सा खड़ा कर रखा है और उसके आसपास कुछ सैनिक होते हैं। तो इन टावर्स को कनेक्ट करने के लिए भी China ने ओवर द ईयर्स पिछले एटलीस्ट तीन चार सालों में इन्होंने भी बहुत सारी सड़कें बना दी है। मगर प्रॉब्लम ये है कि China की साइड की जो सड़कें हैं ना, दीज आर डर्ट रोड्स, और ये बहुत ही आराम से डैमेज भी होती हैं। और ये वो पर्टिकुलर फोटो है, इसको देखकर आप समझ पाओगे कि भारत ने पिछले कुछ सालों में अपनी आउटपोस्ट इतनी ज़रा बढ़ा दी है कि इवन दो वैसे देखो India का जो लार्जर बेस है ये बहुत पीछे को है और ये नीचे भी आपको मिलेगा, मतलब कि India को सैनिक यहाँ से ना ऊंचाई से आगे भेजने पड़ते हैं अपने फॉरवर्ड बेसिस में, फिर यहाँ पे आती है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल और फिर पीछे यहाँ पर China के बेसिस स्टार्ट हो जाती है। मगर फिर भी Australia कह रहा है कि it is important to note that India has a more comprehensive network of outpost along the line of actual control. तो मतलब कल को अगर यहाँ पे बहुत सारे सैनिक अचानक से इकट्ठा करने हो तो India ज़्यादा जल्दी कर पाएगा ये सब। और इससे देखो India को एडवांटेज ये मिलता है कि जब भी लड़ाई होती है India China के बीच में तो India के सोल्जर्स बैकअप देने के लिए जल्दी आ जाते हैं। अब यहाँ पे आप देख पाओगे मोस्ट रिसेंटली दिसंबर 2022 में जो क्लैश हुई है वो इस इलाके के आसपास हुई है। इंडियन आउटपोस्ट आप देखोगे बहुत ज़्यादा करीब है इसके। 2021 में ही बताया जाता है कि थोड़ी बहुत झड़प हुई थी मगर ज़रा कोई इंजरी हुई नहीं थी। उस केस में भी आप देखोगे कि इंडियन आउटपोस्ट बिल्कुल बहुत ज़्यादा यहाँ पर करीब है और इंडियन सोल्जर्स को बैकअप भी जल्दी मिल जाता है। कि यहाँ पे मुझको ये भी ऐड करना पड़ेगा कि ऐसा नहीं है कि इंडियन पोजीशन 100% सिक्योर है। Australia की ये रिपोर्ट ये भी क्लेम करती है कि देखो इंडियन फोर्सेस की कमांडिंग पोजीशन तो है, मगर कल को अगर एक फुल स्केल वॉर हो जाती है, एक ओपन कॉन्फ्लिक्ट होती है, तो उस केस में ना फॉरवर्ड पोजीशन ज़्यादा आपकी हेल्प कर नहीं पाएगी। उस केस में मेन बात ये होती है कि पीछे से कितने सोल्जर्स आप जल्दी ला पाते हो। और उस केस में ये कहते हैं देखो कि भारत की पीछे की जो सड़कें हैं ना, यहाँ पर जो एनवायरमेंटल कंडीशन है उसके अलावा कंस्ट्रक्शन भी इतनी बढ़िया नहीं है, तो एक ओपन कॉन्फ्लिक्ट जहाँ पर China बिल्कुल बॉर्डर ओपन कर दे, एक बड़ा अटैक करे, वहाँ पे हो सकता है कि हमें कुछ प्रॉब्लम आए। तो इवन दो अभी के लिए छोटी कॉन्फ्लिक्ट के लिए वी आर रेडी, मगर बड़ी कॉन्फ्लिक्ट के लिए हमें इंश्योर करना होगा कि Tawang से बाकी India का कनेक्शन और ज़्यादा इंप्रूव हो। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC, UPSC, bank, any examination, comment section में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगी लिस्ट। फॉर एग्जांपल लेट्स से आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर यूपीएससी, क्लिक करिए यूपीएससी के लिंक पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy का यूपीएससी कोर्स। सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है प्लस पर और यहाँ पे जो भी प्राइसेस लिखे हैं ये पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पे आपको कोड यूज करना है PD10 और अपने आप प्राइसेस गिरना यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। You will be able to save a lot of money, so use the code PD10 and start saving money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.